नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नरोत्तम और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि हमारा जितने भी सारे torch light होते हैं जो कि चार्जिंग वाला होते हैं, इनको आप लोग कैसे घर पर आसानी से repair कर सकते हो। और साथ ही हमारा टॉर्च में काफ़ी सारे प्रॉब्लम देखने को मिलता है, तो वो सारे प्रॉब्लम के बारे में मैंने इस वीडियो में बताऊँगा और वो सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है वो भी बताऊंगा। अगर आप ये वीडियो को लास्ट तक देख लेते हो तो मैं गारंटी देता हूँ हमारा जितने भी सारे torch light होते हैं उनको आप घर पर ईजिली repair कर सकते हो। और दोस्तों इस टॉर्च में क्या प्रॉब्लम है वो सबसे पहले जान लीजिए। इसका देखिए जो हमारा टू पिन होता है चार्ज होने के लिए, ये देखिए ये टू पिन का ऊपर में एक हमारा बटन होता है जो कि इसको आगे लाने के लिए काम करता है और पीछे लाने के लिए काम करता है। वो बटन हमारा टूट चुका है और इसी वजह से ये टॉर्च चार्ज नहीं हो पा रहा है और चार्ज नहीं होने के कारण इसका जो बैटरी है वो बिल्कुल ही डाउन हो चुका है और ये हमारा नहीं जल रहा है। यहाँ पर देखिए स्विच हमारा ऑन है, फिर भी हमारा जो टॉर्च का एलईडी है वो हमारा नहीं जल रहा है। तो दोस्तों इसी प्रकार से इसमें ये दिक्कत आ रहा है। और ये देखिए स्विच को मतलब ऑन करने के लिए ना ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर मुश्किल आ रहा है और काफ़ी ज़्यादा प्रेशर देने के बाद ये स्विच हमारा ऑन हो रहा है। चलिए सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। तो यहाँ पर इसका जो ये पहले वाला जो कैप होता है हमारा एलईडी का, उसको मैंने इस प्रकार से निकाल लिया हूँ, आप लोग देख सकते हो। और ये देखिए ये हमारा निकल चुका है। और यहाँ पर एक स्क्रू होता है, इसको मैंने यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर की मदद से निकाल लेता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर और एक स्क्रू होता है। हमारा जितने भी सारे टॉर्च आते हैं उसमें हमारा दो स्क्रू होते हैं। तो ये एक पहला स्क्रू हो गया जो कि हमारा ये टू पिन के पास में होता है और दूसरा स्क्रू हमारा ये स्विच के पास में मिल जाएगा। तो इसको निकालने के लिए हमें इसका ऊपर का ये जो कैप लगा हुआ होता है इसको सबसे पहले निकालना पड़ेगा। तो देखिए ये हमारा निकल चुका है। और इसके बाद यहाँ पर एक होल दिख रहा है ना, इसके अंदर हमारा स्क्रू है, आपको शायद दिख रहा होगा। मैं यहाँ पर इसको भी निकाल लेता हूँ। तो देखिए ये हमारा दोनों स्क्रू निकल चुके हैं। तो अभी इसका स्विच को निकाल लेते हैं। ये हमारा स्विच का जो प्लास्टिक है और उसके बाद ये हमारा इसका ऊपर का कवर है, इसको भी निकाल लेते हैं। तो चलिए अभी हम इसको आराम से खोल लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारा निकल जाएगा कुछ इस प्रकार से। और इसको हम साइड में रख लेते हैं, इसमें हमारा कुछ भी नहीं है। और देखिए हमारा टॉर्च में क्या-क्या होता है मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए एक हमारा ये चार्जिंग पिन होता है, इसमें हमारा दो वायर लगा हुआ होता है। यहाँ पर एक वायर हमारा यहाँ से हट चुका है, यहाँ पर ये हमारा लगता है, ये देखिए टूट गया है, इसको हमें सोल्डरिंग करना पड़ेगा और ये हमारा सही हो जाएगा। साथ ही दोस्तों इसके बाद यहाँ पर एक एलईडी होता है, ये आगे का लिए होता है और यहाँ पर देखिए एक पीछ-, पीछे का लिए है, यहाँ पर देख सकते हो। तो हो सकता है किसी किसी टॉर्च में सिर्फ आगे के लिए ही होगा, लेकिन इसमें हमारा दोनों तरफ है, पीछे के लिए और आगे के लिए। और उसके बाद एक इसका चार्जिंग सर्किट होता है, हमारा जो बैटरी होता है और एक, तो ये बैटरी को चार्ज करने के लिए ये हमारा चार्जिंग सर्किट होता है और साथ ही हमारा एलईडी को ऑन करने के लिए ये सर्किट होता है। ये हमारा टॉर्च का मेन सर्किट होता है, मदरबोर्ड कह सकते हो।
और चलिए यहाँ पर हमारा क्या प्रॉब्लम है मैं आपको बता देता हूँ। ये हमारा टू पिन नहीं काम कर रहा था, इसका ऊपर का ये टूट गया था, यहाँ पर देख सकते हो। तो सबसे पहले ये टू पिन को मैंने चेंज कर लेता हूँ। तो अभी देख सकते हो मैंने एक पुराना टॉर्च से ये टू पिन को निकाला हूँ, तो इसको मैंने यहाँ पर लगा लेता हूँ। और इसको लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा जो वायर टूटा हुआ है इसको मैंने सबसे पहले लगा लेता हूँ वायर को। तो ये हमारा वायर है, तो इसको यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो चलिए अभी हम इसको सबसे पहले चार्ज करके देखेंगे कि ये हमारा चार्ज हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, और अगर चार्ज हो रहा है तो बैटरी में कितना वोल्टेज आ रहा है वो भी देखेंगे। दोस्तों ये जो हमारा यहाँ पर बैटरी लगा हुआ होता है ये हमारा चार वोल्ट का होता है, और ये जो एलईडी होता है आगे का और पीछे का, ये दोनों एलईडी हमारा चार वोल्ट का ही होता है। और ये चार्जिंग सर्किट में भी हमारा चार वोल्ट ही निकलेगा। ये बैटरी को चार्ज करने के लिए चार वोल्ट या फिर पाँच वोल्ट निकल सकता है। और ये जो एलईडी होगा ये हमारा जलेगा अगर बैटरी चार्ज होगा। तो चलिए यहाँ पर हम इसको बोर्ड में लगा लेते हैं। और दोस्तों डायरेक्ट हमारा घर का बोर्ड में नहीं लगाएंगे, अगर यहाँ पर सर्किट में कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो हमारा सर्किट बिल्कुल ही ख़राब हो सकता है अगर डायरेक्ट लगाएंगे। तो हम यहाँ पर सीरीज में ही इसको चेक करेंगे। सीरीज बोर्ड में ही लगा लेता हूँ। और ये देखिए यहाँ पर हमारा एलईडी जल रहा है, आप लोग देख सकते हो। लेकिन आपको मोबाइल की स्क्रीन में ये ब्लिंक करता हुआ नज़र आ रहा होगा, क्योंकि दोस्तों हमारा जो मोबाइल का कैमरा है ना, ये हमारा light को इतना अच्छे तरीके से कैप्चर नहीं कर पाता है, इसीलिए आपको ब्लिंक कर रहा हुआ नज़र आ रहा है। तो चलिए यहाँ पर हमारा एलईडी सही से जल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने यहाँ पर बैटरी का वोल्टेज ही आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए मल्टीमीटर हमारा बीस वोल्ट डीसी में सिलेक्ट हुआ है। तो बैटरी का वोल्टेज देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मैंने आपको चेक करके दिखा देता हूँ। ये देखिए 4.64 ऐसा वोल्टेज दिखा रहा है, यानी कि हमारा बैटरी चार्ज हो रहा है। दोस्तों हमारा जो बैटरी होता है ये हमारा चार वोल्ट का होता है, और जो चार्जिंग करने के लिए वोल्टेज आता है वो हमारा पाँच वोल्ट आता है, यानी कि बैटरी से थोड़ा सा ज़्यादा वोल्ट आएगा तभी हमारा बैटरी चार्ज होगा। थोड़ा सा ये हमारा चार्ज हो चुका है। तो यहाँ पर स्विच को ऑन करके देखते हैं कि ये हमारा light जो है ये हमारा जल रहा है या फिर नहीं जल रहा है। तो यहाँ पर देखिए आगे का light जल रहा है, यानी कि ये हमारा सही हो चुका है। और पीछे का light को देख लेते हैं। तो यहाँ पर स्विच को मैंने पीछे की तरफ करता हूँ तो देखिए पीछे का light भी जल रहा है। इसका मतलब हमारा ये जो टॉर्च है ये हमारा repair हो चुका है। तो दोस्तों इस टॉर्च में ये जो प्रॉब्लम आ रहा था इसको तो मैंने repair करके आपको दिखा दिया। अभी मैं आपको बता देता हूँ कि आपके साथ टॉर्च में क्या-क्या प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है और आप उसको कैसे repair कर सकते हो। सबसे पहला प्रॉब्लम होता है चार्जिंग का। जैसे कि यहाँ पर चार्जिंग का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा था, यानी कि इसका light वगैरह टॉर्च और सर्किट सब कुछ सही था, लेकिन इसका चार्जिंग प्रॉब्लम ही था, यानी कि टॉर्च चार्ज नहीं हो रहा था। तो उस समय आपको फिजिकली देखना है कि टॉर्च कहीं से टूटा हुआ है या फिर कुछ भी डैमेज है या फिर नहीं है। जैसे कि यहाँ पर इसका ऊपर का बटन डैमेज हो गया था, टूट गया था, इसी वजह से ही हमारा टू पिन निकल नहीं रहा था और चार्ज नहीं हो पा रहा था। और साथ ही अगर चार्जिंग नहीं हो रहा है तो ये दोनों वायर को देखिए, ये दोनों वायर यहाँ पर सही सलामत है या फिर नहीं है। यहाँ पर जैसे ये वायर हमारा टूट गया था यहाँ से, तो हमारा ये चार्ज नहीं हो रहा था।
और अगर ये वायर सही है, टू पिन सही है, सब कुछ सही है, आपका टॉर्च चार्ज नहीं हो रहा है, तो उसके बाद आपको यहाँ पर ये जो सर्किट है इसको चेक करना है। यहाँ पर देखिए एक हमारा लाल कलर का कैपेसिटर लगा हुआ है, इसको काफ़ी सारे लोग पीएफ भी बोलते हैं। तो ये अगर ख़राब होगा दोस्तों हमारा जो टॉर्च होगा वो चार्ज नहीं होगा। और साथ ही यहाँ पर पीछे की साइड में देखिए एक ब्रिज रेक्टिफायर है, आप लोग को मैंने यहाँ पर जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए ये जो काला रंग का चार लेग वाला आईसी जैसा चीज़ दिखाई दे रहा है, ये हमारा ब्रिज रेक्टिफायर होता है और इसका नंबर होता है एम बी टेन एफ। और इसमें हमारा एक डीसी सेक्शन होता है। तो देख सकते हो ये जो दोनों लेग है इसके ऊपर प्लस माइनस लिखा हुआ है। यहाँ पर हमारा बैटरी को चार्ज होने के लिए वोल्टेज निकलता है और एक हमारा कैपेसिटर लगा हुआ होता है, ये हमारा वोल्टेज को फिल्टर करता है। तो दोस्तों ये ब्रिज रेक्टिफायर अगर ख़राब होगा ना तो हमारा जो बैटरी होगा वो हमारा चार्ज नहीं होगा, क्योंकि यही हमारा डीसी वोल्टेज देता है बैटरी को चार्ज करने के लिए। और अगर ये ख़राब हो जाता है तो डीसी वोल्टेज नहीं आएगा और हमारा बैटरी चार्ज नहीं होगा। तो इसको एक बार चेक कर लेना। और अगर ये ख़राब होगा तो आप यहाँ पर one N four double zero seven number का चार डायोड ले लीजिए और उससे ब्रिज रेक्टिफायर लगाकर बनाकर यहाँ पर लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर कुछ एस एम डी रजिस्टर वगैरह होता है, यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारे होते हैं। और ये एस एम डी रजिस्टर को भी चेक कर लेना, अगर ये इनमें से कोई भी रजिस्टर ख़राब होगा तो हो सकता है आपका टॉर्च चार्ज नहीं होगा। लेकिन ज़्यादातर जो रजिस्टर होते हैं वो हमारा ये जो light होता है ना, इसको कंट्रोल करने के लिए दिया जाता है स्विच को। तो स्विच के आसपास आपको काफ़ी सारे रजिस्टर देखने को मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, आपका टॉर्च चार्ज हो रहा होगा लेकिन आपका जो एलईडी होगा वो नहीं जलता होगा। ये जो एलईडी होता है ना इंडिकेशन, ये नहीं जलता होगा। तो इस समय में आप ये एलईडी को चेक कर लीजिए। और एलईडी के पास में हमारा एक रजिस्टर लगता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर एलईडी का लेग की बिल्कुल पास में ही एक रजिस्टर होता है। यहाँ पर देखिए ये हमारा एलईडी इस साइड में है ना, तो यहाँ पर देखिए ये वाला एक रजिस्टर हमारा होता है, हमारा एलईडी को जो वोल्टेज होता है उसको कम करके देता है। अगर ये रजिस्टर ख़राब होगा तो हमारा एलईडी को वोल्टेज नहीं मिलेगा और हमारा एलईडी नहीं जलेगा, लेकिन हमारा टॉर्च का जो बैटरी होगा वो चार्ज होगा। तो इसी समय में ये जो रजिस्टर होता है और एलईडी होता है, इन दोनों को चेक कर लीजिए। और अगर आपका कैपेसिटर है, ये जो कैपेसिटर है ना, ये फटा हुआ है तो आपका जो बैटरी होगा वो चार्ज नहीं होगा। ये ब्रिज रेक्टिफायर सही है, सब कुछ सही है, लेकिन कैपेसिटर फटा हुआ है या फिर फूला हुआ है तो आपका टॉर्च का जो बैटरी है ये चार्ज नहीं होगा। तो ये कुछ हमारा सारे चीज़ें होते हैं, इनको चेक करना पड़ता है टॉर्च का बैटरी क्यों नहीं चार्ज होता है इसके लिए। और दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हमारा टॉर्च सही सलामत चार्ज होता है लेकिन वो नहीं जलता है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम होता है ये हमारा बैटरी से आ सकता है या फिर हमारा जो एलईडी होता है उससे भी आ सकता है। तो बैटरी से कैसे आ सकता है मैं आपको समझा देता हूँ। अगर दोस्तों हमारा बैटरी बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है, यानी कि डेड हो चुका है, उसमें कोई भी वोल्टेज नहीं दिखा रहा है, तो वहाँ पर बैटरी को जितना भी चार्ज करो वो बैकअप नहीं देगा, यानी कि वो एलईडी को नहीं जलेगा। तो उस टाइम में आपको बैटरी का वोल्टेज को चेक करना है मल्टीमीटर से बिना चार्ज किए, यानी कि इसको ऐसे खोल के रख लेना और बैटरी का वोल्टेज चेक करना। अगर बैटरी में जीरो वोल्ट या फिर वन वोल्ट के आसपास दिखा रहा है तो आपका बैटरी ख़राब हो चुका है, आप यहाँ पर एक नया बैटरी लगा लीजिए और उसके बाद वो हमारा repair हो जाएगा। अगर दोस्तों आपने नया बैटरी लगा लिया फिर भी आपका light नहीं जल रहा है तो उस टाइम में आप ये जो एलईडी होता है इनको चेक करिए। अगर एलईडी ख़राब होगा तो हमारा बैटरी नया लगाने से भी हमारा जो टॉर्च होगा वो नहीं जलेगा, क्योंकि ये जो एलईडी होता है यही जलता है। अगर ये ख़राब होगा तो कैसे जलेगा। तो यहाँ पर एलईडी को भी चेक कर लेना, यहाँ पर अगर वोल्टेज सही सलामत आ रहा है लेकिन हमारा एलईडी नहीं जल रहा है तो इसका मतलब होता है हमारा एलईडी ख़राब हो चुका है। तो आप यहाँ पर एक नया एलईडी light डाल दीजिए और ये हमारा सही हो जाएगा। और दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि हमारा टॉर्च बिल्कुल सही सलामत होता है, लेकिन जब हम उसको फुल चार्ज करते हैं, यानी कि अच्छे से चार्ज कर दिए बैटरी को और उसके बाद जलाते हैं, तो हमारा जो light होता है वो सिर्फ पाँच छः मिनट के लिए जलता है और उसके बाद हमारा जो light होता है वो हमारा बिल्कुल ही डीम हो जाता है, यानी कि light बंद हो जाता है धीरे धीरे। तो ये जो प्रॉब्लम आता है ये हमारा बैटरी की वजह से आता है। अगर हमारा बैटरी बहुत ही पुराना हो चुका है या फिर बैटरी ख़राब हो चुका है तो हमारा वो बैटरी क्या होगा, बैकअप अच्छे से नहीं देगा। तो उस टाइम आप ये जो बैटरी होता है इसको चेंज कर दीजिए, ये प्रॉब्लम आपका सही हो जाएगा। और एक प्रॉब्लम दोस्तों हमारा स्विच से भी आता है, जैसे कि इस टॉर्च में भी हमारा आया था। ये जो स्विच है ये हमारा बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो गया था और ये सारे टॉर्च में देखने को मिलता है। तो इस टाइम में आप इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए, यानी कि तेल डाल दीजिए, चाहे वो नारियल का तेल हो या फिर किरोसिन हो या फिर पेट्रोल हो, वो डाल दीजिए। उसको डालने से हमारा क्या होता है कि इसके अंदर जो जंग वगैरह होता है वो हमारा अच्छे से फ्री हो जाते हैं। तो यहाँ पर स्विच अच्छे से काम करता है। तो देखिए कितना अच्छे से ये हमारा काम कर रहा है, बहुत ही स्मूथली ये हमारा ऑन हो रहा है और कोई भी दिक्कत नहीं आ रहा है। तो इसी प्रकार से स्विच में ये दिक्कत आता है, इसको भी आप आसानी से repair कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर आपका स्विच ख़राब हो चुका है तो यहाँ पर आप एक नया स्विच को डाल दीजिए और ये स्विच हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पर मिलता है। तो यहाँ पर देखिए इसका पीछे की साइड में लेग वगैरह है, इसको डिसोल्डरिंग करके सोल्डरिंग आयरन के माध्यम से निकाल सकते हो और यहाँ पर नया स्विच को भी लगा सकते हो। तो दोस्तों यही था कुछ छोटे मोटे फॉल्ट जो कि हमारा टॉर्च में देखने को मिलता है और इसका रिपेयरिंग कैसे करना है मैं आपको बता दिया हूँ। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपना चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में जो बेल आइकन देख रहे हैं उसको प्रेस करके ऑल के ऊपर दबा दीजिए, ताकि जैसे ही मैंने इस प्रकार का रिपेयरिंग का वीडियो डालूंगा आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप उसको आसानी से देख सकते हो।